Hello friends, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel easemyinvestment में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम एनडीटीवी के शेयर्स के बारे में बात करने वाले हैं। ये स्टॉक जो है मल्टी ईयर हाइस पे चल रहा है। स्टॉक ने कोविड के समय से लेके अब तक 10 गुना से ज़्यादा का रिटर्न दे चुका है। पिछले दो दिनों से भी स्टॉक सर्किट पे देखने को मिल रहा है। तो ऐसे में इस स्टॉक में अब कितनी तेजी बाकी है, क्योंकि ये स्टॉक अगर ऑल टाइम हाई की बात करें तो वहाँ से अभी भी काफ़ी डिस्काउंट पे ट्रेड कर रहा है और जिस तरह का मल्टी ईयर ब्रेकआउट इस स्टॉक में देखने को मिला है, ऐसा लग रहा है कि स्टॉक यहाँ से भी बड़े रिटर्न दे सकता है। तो फ्रेंड्स, फ्यूचर आउटलुक क्या है, क्या वो रीज़न है जिसकी वजह से स्टॉक में इतनी बड़ी रैली देखने को मिली है, डिटेल में हमने इस बारे में इस वीडियो में बात करी है। एनडीटीवी का नाम सबने सुना होगा फ्रेंड्स, काफ़ी फेमस हिंदी न्यूज़ चैनल है। इसके अलावा ग्रुप के दो चैनल और हैं, एनडीटीवी 24/7 और NDTV profit. Majority of revenue इनका एनडीटीवी इंडिया से आता है, जो इनका हिंदी न्यूज़ चैनल है। स्टॉक पिछले पाँच दिनों में लगभग 50% के आसपास की रैली दिखा चुका है। 8 फरवरी 2022 से जब इसके रिजल्ट अनाउंस हुए थे, स्टॉक लगभग 110% के आसपास जो है बढ़ चुका है। काफ़ी ज़बरदस्त रिजल्ट जो है क्वार्टर थ्री में कंपनी को देखने के मिले थे, जहां 116 करोड़ की सेल पर 28 करोड़ का नेट प्रॉफिट आया था। क्यू एन क्यू बेसिस पे 12 करोड़ से बढ़ के 28 करोड़ हुआ है और वाई ऑन वाई बेसिस पर भी 20 करोड़ से बढ़कर प्रॉफिट 28 करोड़ आया था। पिछले 9 साल में कंपनी का कहना था कि ये सबसे प्रॉफिटेबल क्वार्टर है। बात सिर्फ प्रॉफिट के फ्रंट पे नहीं है, कंपनी ने जो है अपनी लायबिलिटीज़ को ड्रास्टिकली यहाँ रिड्यूस करा है। फ्रेंड्स, मार्च 2019 में 150 करोड़ से ज़्यादा की डेट थी, जो 50 करोड़ के आसपास रह गई है। पिछले लगभग 18 महीने में 100 करोड़ के आसपास की डेट कंपनी ने कम करी है। तो आप समझ लीजिए किस तरह से फाइनेंशियल यहाँ पे इंप्रूव हो रहे हैं, यानी कि जो रैली है वो फंडामेंटली सपोर्टेड है, सिर्फ जो है कोई ऑपरेटर गेम या ऐसे ही कोई रैली नहीं आई है, उसके साथ में कंपनी के फंडामेंटल्स भी उस तरीके से चेंज हो रहे हैं। फ्रेंड्स, कुछ रीजंस जिसकी वजह से स्टॉक में इतनी ज़बरदस्त जो है बढ़त देखने को मिली है। एक तो जो जिस तरह से प्रॉफिट्स बढ़े हैं पिछले 3-4 क्वार्टर से, जिस तरह से बिजनेस में पूरा टर्न अराउंड देखने को मिला है, एक वो डेट का लेवल जिस तरह से रिड्यूस हो रहा है। फ्रेंड्स, 50 करोड़ के आसपास की बुक्स पर डेट है। कंपनी जो है टीटीएम बेसिस पे लगभग 70 से 80 करोड़ रुपए कमा सकती है। तो हो सकता है कि अगले एक डेढ़ साल बाद ही कंपनी आपको डेट फ्री देखने को मिले। और फ्यूचर आउटलुक काफ़ी प्रॉमिसिंग है, काफ़ी प्रोमिनेंट मार्केट शेयर है इसका एनडीटीवी इंडिया का, काफ़ी पॉपुलर शोज़ हैं इसके। तो यहाँ पर बिजनेस मॉडल में तो कोई दिक्कत नहीं है। प्रिंट मीडिया चैनल्स, मीडिया के शेयर्स को वैसे कोई ज़्यादा जो है मार्केट रिच वैल्यूएशंस नहीं देता है, पर इसमें भी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया थोड़ा कम इम्पैक्टेड है आज के डेट में। प्रिंट मीडिया का ज़्यादा बुरा हालात है। इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक मीडिया भी हालांकि जो है इंडिविजुअल यूट्यूबर्स से और तरह तरह के डिजिटल जो मीडिया चैनल्स हो गए हैं वहाँ से काफ़ी कंपटीशन फेस कर रहा है, पर उसके बाद भी एनडीटीवी इंडिया अपने सेक्टर में काफ़ी वेल प्लेस्ड है और बहुत अच्छे जो है ऑपरेशनल फ्रंट पे, रिजल्ट फ्रंट पे कंपनी में जो है यहाँ पर ज़बरदस्त फंडामेंटल चेंज देखने को मिल रहा है और जिस तरह से मैनेजमेंट कॉन्फिडेंट है, मान के चलिए कि आने वाले टाइम में भी यहाँ पर जो है एक ज़बरदस्त जो है प्रॉफिट के टर्म पे, रेवेन्यू के टर्म पे ग्रोथ देखने को मिल सकती है। स्टॉक ने 2006-7 के आसपास जो हाई बनाया था वो लगभग पाँच सौ रुपये के आसपास का था और अभी स्टॉक लगभग 2008 का जो हाई था उसको ब्रेक करके उसके ऊपर ट्रेड कर रहा है। तो फ्रेंड्स फ्यूचर आउटलुक यहाँ क्या बनता है और अगली स्ट्रैटेजी क्या है। फ्रेंड्स अभी की अगर बात देखें तो स्टॉक का लगभग जो अगर हम एफ वाई ट्वेंटी थ्री की बात करें तो बारह से तेरह रुपये का पी स्टॉक जो है क्लॉक कर सकता है, कंपनी क्लॉक कर सकती है। तो उसके सामने देखें तो लगभग लगभग जो है सत्रह अट्ठारह के पी पे ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है। वैल्यूएशंस इन लाइन है। इसका कंपैरिजन हम जीएल जैसे स्टॉक से करें अगर जी एंटरटेनमेंट से, हालांकि वो आ, कोई डायरेक्ट कंपैरिजन नहीं है क्योंकि वो एक एंटरटेनमेंट चैनल है और इनका पूरा न्यूज़ बेस्ड बिजनेस है, पर फिर भी अगर मीडिया हाउस के उसमें कंपेयर करें तो वैल्यूएशंस वहाँ भी ऑलमोस्ट सेम है। मीडिया की किसी भी कंपनी को मैंने बहुत रिच वैल्यूएशंस पे ट्रेड करते हुए नहीं देखा है। समहाउ इतना बढ़ने के बाद में एनडीटीवी के वैल्यूएशंस मेरे को थोड़े से एक्सपेंसिव लगने लगे हैं, क्योंकि उसका रीज़न मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ कि सारी अच्छी चीज़ें अब प्राइस में डिस्काउंटेड है। और कहीं ना कहीं फ्रेंड्स ये जो सेक्टर है पर्टिकुलरली बहुत चैलेंजेस फेस कर रहा है इंडिविजुअल यूट्यूबर और पर्टिकुलरली डिजिटल मीडिया से। जो डिजिटल चैनल्स हैं, यूट्यूब चैनल्स हैं, उनसे काफ़ी ज़्यादा ये पर्टिकुलर सेक्टर चैलेंजेस फेस कर रहा है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मेरे को लगता है कि जिनके पास है वो एक बार को बने रह सकते हैं। एक मल्टी ईयर ब्रेकआउट है तो टेक्निकली स्टॉक में हो सकता है ऊपर के लेवल आपको और देखने को मिले। फ्रेश एंट्री मुझे लगता है इन लेवल्स पर बहुत खतरनाक साबित हो सकती है। मार्केट में भी थोड़ा सा कंसोलिडेशन भी है और लगता है कि मार्केट का टॉप बन चुका है। तो ऐसे में ऐसे स्टॉक आपको हमेशा आपने देखा होगा अच्छे से अच्छा स्टॉक भाव से अच्छा होता है। जब भाव बहुत ज़्यादा बढ़ जाए, ऑलरेडी स्टॉक दस बारह गुना हो चुका है, तो अब इतना अट्रैक्टिव नहीं लगता है। मेरा मानना है फ्रेंड्स अच्छा खासा प्रॉफिट हो रहा है तो बुकिंग के प्रॉफिट बुक करने की तरफ देख सकते हैं, अदरवाइज होल्ड कर सकते हैं ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ। हमें सर्किट दो सेशन से लग रहा है, अभी सर्किट लिमिट भी रिड्यूस हुई है, तो ऐसे में स्टॉक में कभी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लेवल्स देखने को मिल जाते हैं। तो ट्रेल स्टॉप लॉस के साथ, स्टॉप लॉस के साथ वो लोग रख सकते हैं जो एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर हैं, पर इन लेवल पर नई खरीदारी से बचे हैं, स्पेशली मीडिया स्टॉक्स में, क्योंकि यहाँ पर जो ग्रोथ है वो देखने को मिलेगी, पर कोई बहुत बड़ा ग्रोथ फैक्टर इस तरह के सेक्टर में आना बहुत मुश्किल है, क्योंकि ये सेक्टर बहुत हाईली कॉम्पिटिटिव है और एंट्री बैरियर नहीं है, सबसे बड़ी बात है। और सेक्टर में काफ़ी ट्रांसफॉर्मेशन देखने को मिल रहा है। अब ये सेक्टर इलेक्ट्रॉनिक जो मीडिया है वो टीवी से हटके पूरी तरह से डिजिटल, डिजिटलाइजेशन पे चली गई है, यूट्यूब, फेसबुक, सोशल मीडिया की तरफ चली गई है और वहाँ से वहाँ पर जो कंपटीशन है वो बहुत बड़ा है, बहुत टफ है। तो फ्रेंड्स मेरा मानना है कि अभी वैल्यूएशंस एक्सपेंसिव हो चुके हैं, फ्रेश एंट्री का कोई मतलब नहीं है और बहुत ज़्यादा तेज़ी यहाँ से आएगी, इसके भी चांसेस मेरे को कम लगते हैं। तो फ्रेश एंट्री का कोई मतलब नहीं है। हालांकि जिनके पास नीचे के लेवल से है वो एक बार ट्रेलिंग स्टॉप के साथ बने रह सकते हैं। फर्दर आपकी कोई भी क्वेरी इस वीडियो को लेकर हो, feel free to ask me in the comment section. Video पसंद आई है लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। आपके अपने YouTube channel easemyinvestment को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.